दोस्तों, आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो एक सत्य घटना पर आधारित घटना है। जॉन नाम के एक आदमी को डॉक्टर्स ने कहा कि अब आप तीन महीने से ज़्यादा जी नहीं सकते, क्योंकि बहुत ज़्यादा मसालेदार खाने से और बहुत ज़्यादा शरीर का बिल्कुल ध्यान नहीं रखने से आपका शरीर पूरी तरह से खत्म हो चुका है और तीन महीने बाद आप पूरी तरह से मतलब बचने नहीं वाले, आपको कोई चांस ही नहीं है बचने का। जॉन निराश नहीं हुआ। जॉन ने अपने सभी रिलेटिव्स को बुलाया, उनको कहा कि देखो मैं मरने वाला हूँ, लेकिन मेरी एक इच्छा है कि मैं वर्ल्ड टूर पे जाऊँ। सभी रिलेटिव्स ने कुछ पैसे जमा किए और जॉन को वर्ल्ड टूर का टिकट लेके दिया जहाज में बैठने का। पहले ज़माने में पानी के जहाज में लोग जाते थे, शिप में जाते थे। जॉन ने क्या किया, जॉन ने अब जब जाते समय अपने साथ कॉफिन भी लेके चले गया। कॉफिन मतलब जिसके अंदर डेड बॉडी रखते हैं। हुआ ये कि वो जहाज छह महीने के लिए था। छह महीने बाद उनको पता था कि छह महीने बाद जॉन की डेथ बॉडी आएगी, लेकिन हुआ ये छह महीने बाद जॉन की डेथ बॉडी नहीं आई, छह महीने बाद जॉन उधर से जिंदा वापस आया। ऐसा क्यों? जॉन ने जहाज में जाने के बाद में उसको पता था कि मैं मरने वाला हूं, तो बिल्कुल उससे कोई चीज की चिंता नहीं की, बिंदास उसको जो खाना था वो खाया, जो पीना था वो पिया और पूरी तरह से एंजॉय किया लाइफ को। मतलब कि बिना डरे, बिना डरे उसने उस चीज को एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ मैं मरने वाला हूं। और उस चीज को एक्सेप्ट करने के बाद में हुआ ये कि सारी चीजें अपने आप बदल गई। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहता हूं कि लाइफ में अगर कुछ बुरा, ज्यादा से ज्यादा क्या बुरा होगा उसको सोच के उसको एक्सेप्ट कर लो। ये कहानी मैंने आपको डेल कार्नेगी की famous book stop worrying and start living से बताई है। मैं चाहता हूं कि आप भी अपनी लाइफ में स्ट्रांग बनिए, एक्सेप्ट कीजिए जो होने वाला है उसको, कुछ नहीं होगा, don't worry about it. Thank you very much for watching. देखते रहिए Pawan Wagh academy.